Hello students, class twelve Hindi Sanskrit के एक इंपॉर्टेंट video में आपका स्वागत है। तो स्टूडेंट्स, board exam को ध्यान में रखते हुए इस video में हम Class 12 Hindi Sanskrit के सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर के दो सबसे महत्वपूर्ण श्लोक को सॉल्व करेंगे। तो स्टूडेंट, ये आपके board exam में सात नंबर का पूछा जाता है। तो जो मैं दो महत्वपूर्ण श्लोक बताऊंगा इसको आप लास्ट तक देखते रहिए बच्चों, ये दोनों बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और आपको पता होगा कि Class 12 में सुभाषित रत्नान नामक चैप्टर जो है कितना महत्वपूर्ण है, इससे एक ना एक श्लोक पूछा जाता है, ठीक है। तो इस video को आप लास्ट तक देखते रहिए, हो सके तो video को लाइक कर दीजिएगा अगर पसंद आता है तो। और चलिए video को शुरू करते हैं। तो स्टूडेंट, श्लोक आज हम देखेंगे कि, कि श्लोक को आप कैसे सॉल्व करेंगे अगर board exam में पूछा जाता है, सब कुछ प्रश्नोत्तर के साथ, जिस प्रकार आपको board exam में लिखना है। तो देखिए बच्चों, श्लोक क्या होता है आपके board exam में आठ नंबर का खा क्वेश्चन होता है, ठीक है, यानी कि ये आठवां क्वेश्चन होता है और खा होता है। फर्स्ट जो होता है वो हिंदी गद्य संस्कृत से होता है। तो देखिए क्या है, मैंने लिया है उदेत सविता ताम्र अस्ताम्र एवास्तमेत चा संपत्तो चा विपत्तो चा महात्मा एक रूपता, ठीक है। ये आपका एक श्लोक है संस्कृत का। अब ऐसे आपके board exam में दिया रहेगा, अब आपको इसको कैसे करना है, ठीक है। पहले इसकी हिंदी आपको थोड़ा सा पहले क्वेश्चन पेपर पढ़ लेना है। अब देखिए बच्चों, इसमें करना क्या है, सबसे पहले आपको डालना है कौन सा प्रश्न है, ये किस प्रश्न का आप उत्तर दे रहे हैं आपके board exam में। तो देखिए आपके आप दे रहे हैं आठवें का खा का प्रश्न का उत्तर, तो आप लोग लिखिए प्रश्नोत्तर संख्या आठ का खा, ठीक है, ताकि एग्जामिनर को लगे कि आपने इसी क्वेश्चन का आंसर दिया है। अब देखिए बच्चों, ये सात नंबर का पूछा जाता है, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ये फर्स्ट जो वर्ड है इसको यहाँ पर लिख लेना है जब आप पैसेज को सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं तो, ठीक है। अब इसको डैश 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 करके क्या करना है, सबसे लास्ट वाला जो वर्ड है उसको आपको लिख लेना है। देखिए स्टूडेंट्स, महता मेक रूपता, ठीक है, इसको आपको लिख लेना है। इससे क्या होगा, आप सोच रहे होंगे ये मैंने क्यों लिखा, क्योंकि स्टूडेंट वहां पर आपको क्वेश्चन तो उतारना नहीं होता है। तो ये आपको बच्चों दो पैसेज दिया होता है, आपको एक ही करना होता है। तो देखिए ये आपको इस तरह से नहीं डैश मार के स्टूडेंट लिखना है ताकि एग्जामिनर को ये पता चल सके कि आपने इसी श्लोक को सॉल्व किया है, ठीक है। इस श्लोक का पहला अक्षर और लास्ट अक्षर। अब बच्चों क्वेश्चन में क्या होता है कि प्रस्तुत श्लोक यानी कि पद्यांश को आप संदर्भ सहित अनुवाद कीजिए, यानी कि व्याख्या कीजिए। तो इसका संदर्भ भी आपको लिखना पड़ता है। तो आपको पता होगा कि संस्कृत में लेखक या कवि नहीं होते हैं, इसमें केवल आपको लेसन का नाम ही लिखना होता है, ठीक है। तो संदर्भ हम यहाँ पर थोड़ा सा लिख लेते हैं बच्चों। प्रस्तुत श्लोक, इसको मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ, कई video मैंने संस्कृत पर बनाए हैं, हिंदी के बनाए हैं, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। तो देखिए प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्य पुस्तक, आपने ऐसे बहुत सारे संदर्भ लिखे होंगे, ठीक है। हमारी पाठ्य पुस्तक, ठीक है, के अब आपको यहाँ पर लिखना है बच्चों किससे लिया गया है, यानी कि ये हिंदी गद्य से है कि हिंदी पद्यांश से है, ये है बच्चों संस्कृत भाग। तो आप लोग लिख दीजिए प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्य पुस्तक के संस्कृत भाग, ठीक है। संस्कृत भाग से ये होगा कि ये संस्कृत से लिया गया है। में संकलित, संकलित का मतलब हो, क्या होता है बच्चों, संस्कृत भाग में ये जो है उपस्थित है। अब किस लेसन से है इसका आपको नाम लिखना है, में संकलित। अब इस लेसन का नाम है बच्चों, बहुत ही इंपॉर्टेंट लेसन है, सुभाषित, ठीक है, रत्नानी। ये आपको लेसन का नाम लिख देना है छोटे से स्टूडेंट यहाँ पर आपको कॉमा लगाकर। अब देखिए सुभाषित रत्नान इतना आपने लिखा। अब नामक, ठीक है, नामक पाठ से अवतरित है, इस प्रकार से आपको संदर्भ लिखना है। तो ये बहुत सिंपल सा है, इस, इसको मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ, लेकिन यहाँ पर भी मैं आपको बता रहा हूँ ताकि आप लोग को अच्छे से आ जाए। देखिए क्या है, सबसे पहले आपको प्रश्नोत्तर लिखना है, फिर फर्स्ट लाइन का एक अक्षर और लास्ट लाइन का एक अक्षर, ठीक है। अब आगे देखिए स्टूडेंट आपको क्या करना है, यहाँ पर संदर्भ लिखना है। अब संदर्भ में आपको क्या लिखना है, तो संदर्भ में आपको लिखना है बच्चों की प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्य पुस्तक के संस्कृत भाग में संकलित सुभाषित रत्नान नामक पाठ से लिया गया है। यानी कि संस्कृत में आपको केवल लेसन का नाम लिखना होता है, इसमें कवि या लेखक नहीं होते हैं, सिंपल है। तो ऐसे आप लोग संदर्भ लिखिएगा। किसी भी लेसन का अगर आपको दिया जाता है श्लोक तो आप लोग क्या कीजिए, सुभाषित रत्नान के स्थान पर कोई दूसरा लेसन लिख दीजिए, बस आपका संदर्भ बिल्कुल सेम ऐसे ही आपको लिखना होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों, हम देखते हैं इसका अनुवाद। अनुवाद का मतलब होता है इसकी व्याख्या कैसे करते हैं। तो देखिए क्या है बच्चों, उदयति सविता ताम्र अस्ताम्र एवास्त मेतिचा, ठीक है। इसका हिंदी क्या होगा कि उदयत सविता ताम्र अस्ताम, ठीक है, जो सूर्य होता है वो उदित होते समय, उदित का मतलब निकलते समय या उदय होते समय, ठीक है, लाल होता है और अस्त होते, देखिए एवास्त मेत, अस्त यहाँ पर आ गया, यानी कि अस्त होते समय भी लाल होता है। इनका सीधा सीधा कहने का मतलब है कि उदित सविता ताम्र ताम्र एवास्त मेतिचा, यानी कि सूर्य उदित होते समय भी लाल होता है और अस्त होते समय भी लाल होता है, यानी कि दोनों कंडीशन में सूर्य लाल होता है। अब आगे देखिए क्या भाव निकलता है इस श्लोक का, संपत्तो चा विपत्तो चा महात्मा एक रूपता। अब इसका अर्थ होगा बच्चों, संपत्तो मतलब सम, यहाँ पर संपत्ति का मतलब हो, होगा बच्चों संपत्ति, ठीक है, संपत्ति का मतलब दुख, ठीक है, और चा विपत्तो, और विपत्ति में महात्मा एक रूपता, महात्मा का मतलब महापुरुष लोग, एक रूपता का मतलब एक रूप रहते हैं। तो संपत्ति और विपत्ति में भी ठीक उसी तरह महात्मा एक रूप रहते हैं। अब पहले पूरे को समझिए क्या है, इनका कहने का मतलब है कि सूर्य उदत, उदय होते समय और अस्त होते समय दोनों समय लाल होता है। उसी प्रकार से बच्चों संपत्ति और विपत्ति में महापुरुष जो होते हैं वो एक रूप होते हैं, ठीक है। इनका सीधा सीधा मतलब है जो महापुरुषों की तुलना की गई है वो सूर्य से की गई है, उसके अस्त होते समय और जो उदित होते समय होता है, ठीक है, उन्हीं से इनकी तुलना की गई है कि इनकी महा, महापुरुषों की, ठीक है।
तो आप लोगों को ऐसे इसकी व्याख्या लिख देनी है। यहाँ पर देखिए अनुवाद लिखा हुआ है, आप लोग इसको भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं कि सूर्य उदित होते समय लाल होता है और अस्त होते समय भी लाल होता है। इसी प्रकार संपत्ति और विपत्ति में महापुरुष एक रूप होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर महापुरुष की तुलना की गई है सूर्य से। तो इस प्रकार से आप अनुवाद कर सकते हैं। अब हम देखेंगे बच्चों अपना दूसरा इंपॉर्टेंट जो मैंने लिया है वो दूसरा इंपॉर्टेंट श्लोक भी हम यहाँ पर देख लेते हैं, ठीक है। तो देखिए क्या है दूसरा हमारा इंपॉर्टेंट श्लोक, प्रीणति यः सुचरितो पितरम स पुत्रो यद भर्तुरेव हिम हिममिच्छति तत्कलत्तरम तन्मित्र मापदि सुखे च समक्रियम यद एत एतत्रयं जगति पुण्यकृतो लभन्ते। इसका अर्थ क्या होगा बच्चों? अब सिंपल है, आपको क्या करना है, सबसे पहले मैंने आपको बताया कि जब आप सॉल्व करें तो प्रश्नोत्तर संख्या आठ का ख डाल दें, ठीक है, ये दोनों इंपॉर्टेंट है। अब देखिए इस श्लोक का फर्स्ट आप वर्ड ले लीजिए, जैसे यहाँ पर है बच्चों प्रीणति, प्रीणति, ठीक है, तो इसको आप यह लिख दीजिए या फिर इनको ले लीजिए। उसके बाद में आपको करना है डैश डैश, जैसा कि मैंने आपको प्रोसेस बताया था पहले भी, और लास्ट में आपको लिख देना है लभंते, ठीक है, जो यहाँ पर लास्ट में आपका है। अब देखिए बच्चों संदर्भ आपको बिल्कुल सेम वैसे लिखना है। प्रस्तुत जो श्लोक है हमारी पाठ्य पुस्तक संस्कृत भाग में संकलित सुभाषित रत्नान नामक पाठ से अवतरित है। संदर्भ तो आप लिख लेंगे, ठीक है। तो ये इसका अब हम सॉल्यूशन देखते हैं। देखिए क्या है, प्रीणत यह सुचरितो पितरम सा पुत्रो। इसका सिंपल क्या होगा बच्चों, जो जो अपन अच्छे चरित्र से अपने पिता को प्रसन्न करे, यानी कि सुचरितो मतलब अच्छे चरित्र से, और पितरम अपने पिता को प्रसन्न करे, वही पुत्र है, ठीक है। इसका अर्थ होगा कि जो अपने अच्छे चरित्र से अपने पिता को प्रसन्न करे वही पुत्र है, वही असली पुत्र है। तो इसका अर्थ यही होगा, ठीक है। दूसरा देखिए, यद भर्तुरेव हिम हित मिच्छति तत्कलत्रम। इसका अर्थ होगा जो पति, ठीक है, जो पति का हित चाहती हो वही पत्नी है। देखिए यद भर्तुरेव हिममिच्छत तत्कलत्रम, यानी कि जो पति का हित चाहती हो वही असली पत्नी होती है। अब आगे देखिए, तन्मित्र मापद सुखे च समक्रियम यदि, ठीक है, और वही असली आपका दोस्त होता है जो आपके सुख और दुख में एक जैसा व्यवहार करे, ठीक है, जो आपत्ति और विपत्ति में बच्चों एक सा व्यवहार करे, सुख और दुख में एक सा व्यवहार करे, वही आपका असली मित्र होता है। अब देखिए एतत्त्रयम जगति पुण्य कृतो लभन्ते, और ये तीन जो होते हैं बच्चों उन्हीं लोगों को प्राप्त होते हैं, उन्हीं पुण्य आत्मा जन को ही ये तीनों प्राप्त होते हैं। यानी कि तीनों कौन? अच्छे पुत्र, अच्छी पत्नी और सच्चे मित्र, ये तीनों किसी पुण्य आत्मा को ही प्राप्त होते हैं, सभी को ये नहीं मिलते हैं, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा लकी लोगों को ये मिलते हैं। तो देखिए इतना आपको इस प्रकार से व्याख्या करनी है, लेकिन आपको सिर्फ इसको पढ़ना ही नहीं है, आपको इसको लिखना भी होगा एग्जाम में, ठीक है। तो हम चलिए संदर्भ तो आपको सिंपली वैसे ही लिखना है जैसा मैंने आगे बताया था आपको, क्योंकि एक ही लेसन से लिया गया है। अब देखिए अनुवाद में हमें क्या लिखना है, जो मैंने आपको ऊपर बताया।
कि यहाँ पर देखिए प्रीणत या सुचरितो पितरम सा पुत्रो, जो अपने अच्छे चरित्र से पिता को प्रसन्न करे वही पुत्र है, ठीक है। अब दूसरा देखिए, यद भर्तुरेव हित मिच्छति तत् कलत्तरम। कलत्तरम का मतलब बच्चों जो पति का हित चाहती, हित का मतलब भलाई चाहती हो, वही पत्नी है, असली पत्नी है, ठीक है। अब देखिए बच्चों, तन मित्र मापदि सुखे चा समक्रियम यद, और इसका क्या होगा, जो आपत्ति यानी कि दुख और सुख में एक जैसा व्यवहार करे वही असली मित्र है, यानी कि यही उनकी पहचान है। अगर वो आपको सुख और दुख में एक जैसा व्यवहार करता है तो वही आपका असली मित्र है, ठीक है। अब आगे देखिए बच्चों, एतत्त्रयम जगति पुण्य कृतो लभन्ते। अब इन तीनों यानी कि एतत्त्रयम का मतलब इन तीनों, ये तीनों जो होते हैं बच्चों बहुत ही पुण्य आत्मा को मिलते हैं। तो देखिए इन तीन यानी कि अच्छे पुत्र, अच्छी पत्नी और सच्चे मित्र को संसार में पुण्य आत्मा जन ही पाते हैं। जन का मतलब पुण्य आत्मा वाले लोग ही पाते हैं, वही लोग पाते हैं जो पुण्य आत्मा होते हैं, ठीक है, ये तीनों। तो स्टूडेंट यही था आपका एक दो इंपॉर्टेंट श्लोक। आई होप कि आपको ये अच्छे से समझ में आ चुका होगा। तो वीडियो के लास्ट में मैं यही कहना चाहूँगा कि अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसको फटाफट लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन को दबा दीजिए, चाहे ता, चा-, ताकि स्टूडेंट जो मैं न्यू वीडियो भेजूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके। और अगर आपकी कोई और क्यूरीज है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं उसका सॉल्यूशन करने की कोशिश ज़रूर करूँगा। तो इस video में बस इतना ही, तब तक के लिए thank you.